नमस्कार बहुत स्वागत है आपका डिबेट लाइव बड़ी बहस मद्धप्रदेश में मैं हूँ आपके साथ अमित शर्मा मद्धप्रदेश में पोस्टर और वीडियो वार ने चुनावी खेल में शह और मात की चाल साफ नजर आती है कॉंग्रेस ने शिवराज के तो करनाटक के कॉंग्रेस के दाव को मद्धप्रदेश में उसी के खिलाफ पलट कर इस्तमाल कर दिया गया मद्धप्रदेश में कॉंग्रेस करनाटक जैसा पोस्टर कैम्पेंच शुरू कर पाती उसके पहले ही कमलनाट की पूर्व सरकार पर हमला बोलते हुए भोपाल में पोस्टर लग गए कॉंग्रेस ने पोस्टर को भाजपा की घटिया साज़िश बताया तो कॉंग्रेस के कमलनाट के सोशल मीडिया के हैंडल से शेयर कियेगा है वीडियो उस पर बीजेपी ने एफ आयार दर्श करवा कर पलटवार करने में देर नहीं की आखिर क्या है ये पूरा मामला इस पर हम चर्चा भी करेंगे लेकिन उसके पहले देखिए इस पर एक खास रिपोर्ट प्रोड में मिस्टर करभ नाथ कमलनाट की सारी हितुरा वई ब्रिष्टा चार इसके लिए भरतियंता पार्टी कैसे कहले है राज़णी में कमलनाथ वांटिट के पोस्टर लगाए गए पोस्टर पर QR कोड भी दिया गया इस पर लिखा के स्कैम से बचने के लिए स्कैन करी पोस्टर्स में पूर्वसीयम कमलनाथ को करप्शन नाथ लिखा गया 15 महीने की कमलनाथ सरकार का जिक्र कर घोटाले बताए गए है वहीं इस मामले पर कॉंग्रिस बीजेपी पर हमलावर हो गई है कॉंग्रिस का कहना है कि चुनाव नजदीक आते ही भाजपा अपना वास्तविक चरित्र दिखाने रगती है हमें छेडोगे तो हम छोड़ेंगे नहीं मुख्यमंत्री शिवरास्ती चौहान एक्शन ले अगर एक्शन नहीं लेते हैं तो यह साफ हो जाएगा कि ये बस उनके इशारे पर हुआ है जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं अपने वास्तरिक चरित्र को फदर्शित करने के लिए आमादा हो चुई है जिस तरह मानिक कमनलाज जी जो हमारे नेता हैं उन्हें लेकर एक पोस्टर अधियान भारती जन्ता पार्टी में चलाया है हम उसकी कोई चिंता नहीं है क्योंकि हमारे नेता पदेश की जन्ता के दिलों में भी राजित है मेरे राजणिति जीवन में किसी ने उंगली नहीं उठाई मेरे उपर यह आज उंगली उठाने कामलनातद ब्रश्ट है हमारी सरकार चली थी तीन साल से ये सरकार में हैं। Յगर हमारे सरकार में ब्रष्टा चार था, इन्होंने case क्यों नी चलाए, इंक्वाइरी क्यों नी करी। आज इनके पास कहने को कुछ नहीं है, हमारे देश के सबसे भरष्ट प्रदेश मद्देप्रदेश, हमारे देश के सबसे भरष्ट मुख्यमंतरी शिवराज सिंझी, जब आज ज़ंता का सामना नहीं कर पाड़े, उनके पास यही पचा है कि कमलनात को किस तरह नीचा दिखा पोस्टर्स भोपाल में शाहपुरा, मनीशा मार्किट, शैतान सीं चौराहे पर लगाए गए हैं कई और शहरों में इस तरह के पोस्टर्स नजर आए जुन्हें कॉंग्रस कारिकरता हटाते हुए नजर आए हैं इस पर कॉंग्रस ने थाने में शिकायत भी दर्स करवाई है पोस्टर पर बीजेपी प्रदेशा अध्याक्षुवीदी शर्मा ने कहा कॉंग्रस हमेशा आरोप लगाती है हर चीज बीजेपी पर क्यों डाल दी जाती है बीजेपी का इससे कोई लेडा देना नहीं है जवाब कमलनाथ को देना चाहिए कि वे करप्टनाथ है या नहीं कामलनाथ जी या कॉंग्रेस सोचे कि उनी के आपस का अंतरदूंद है जो लगातर दिखाई दे रहा है जीतन पैजार हो रही है जगे जगे पर संगर्स है बेटों की लड़ाई है बेटों की लड़ाई में अब उनको देखना चाहिए कि बेटों की लड़ाई में जो दूसरे युवा हैं कहीं उनका कमाल तो नहीं है यह उनके बारे में उन्हें सोचना चाहिए भारती जुन्ता पर्टी सकारात्मक राज यो शेयर किये जा रही हैं। आपको बता दे किस तरह कि सियासत करनाटक में भी खूब देखने को मिली थी। करनाटक में कॉंग्रस ने पे-सी-म कैम्पेंग चलाया था। इस कैम्पेंग में पे-टियम की तरह QR कोड के भीतर करनाटक के ततकालिन मुख्यमंतरी बोममई की फ दानसभा चुनावों में इस तरह के पोस्टर अभ्यान कितना असर डाल पाते हैं। संदीब जी जिस तरह से भुपाल में ये पोस्टर लगे, कॉंग्रेस ने इस पर तीखा प्रहार किया और सीधे तोर पर जो आरोप है आपकी पार्टी ने भारती जनता पार्टी पर लगाया। लेकिन बीजेपी का कहना है कि उनका तो इस पोस्टर से कोई तालुकात ही न हमारे सामने हैं जी तीर या चार मैने बाद बद्वनेश के विनान साथा के चुनाव होने रहा है जी और भारती जनता पार्टी ये बहुन अच्छे से जाए चुकी है, समझ चुकी है, कि उसका काम खता होने वाला है, और जैसा की राजिती में कहा जाता है, साम दाम गंड भेड, तो भारती जनता पार्टी इन सारे अस्तरों का उप्योग इस चुनाव को जीतने की कोशिश में करना शुरू कर दिया है, और भारती जनता पार्टी का चरित भी ऐसा रहा है, कि वह बुद्व की राजिती करने के बजाए, ऐसा कुछ माहॉल क्रेट करती है, चाहे गंद के नाव पे, चाहे जाती के नाव पे, चाहे विद्व की के नाव पे, तो यही एक एक साइज भारती जनता पार्टी का जो आईटी सेल शुरू से करता आ रहा है, उसने एक काम शुरू कर दिया है, और कमलाज जी के बारे में अब सब्दों का प्रियोग करना, करते के कारिकाल में किया है, तो तीर साल से आप सक्ता में बैठ कर, या तो नीद ले रहे थे, या चूडिया पे, इंदर बैठे थे, कमलाज जी जैसे एक अधिने से कॉंगरेस के कारिकरता के खिलाब, आप एक अपनादिक प्रक्रण दर्जे नी चल पाए, अगर उनने भ इस भोटाला किया, आपने महाकाल जैसी पवित्व इस्थित नगरी को भी नहीं छोड़ा, और सिहस्त भोटाले के बार, महाकाल लोग के निर्माड में जो ब्रस्टाचार किया है, वो पूरी आठ करोर जनता के सामने आ चुका है, जिसमें सब्त रिशियों ने उस जमी को छोड़ दिया, इससे ज्यादा प्रमाड आपको क्या चाहिए, सिर्फ भारती जनता पार्टी जनता का ध्यान भटकाने के लिए, जनता को गुम्रा करने के लिए, अनरगल आरोत लगाती है, वह यह भूल जाती है, इस मध्यपदेश के लाखों युवाओं के साथ, आपने चल कपट करके व्यापम घोटाला किया और उनके मों से नवाला चीनने का काम किया, आप भूल जाते हैं, कि आपने अपना टी टेंडर घोटाला किया, आप भूल जाते हैं, आपको कहते हैं थे कि दो टाइगर हो गए, उस कुझे को लेकर सरकार को गिराने का काम किया आज उनकी अतिछी विद्वानों की इस्थी जस्थी दस है इसकूली शिक्षकों को आप देख ले ऐसे तमाम मुद्धे हैं महदाई है भ्रस्टा चार है और 125 गोटालों की लिस्थ है भारती जन्टा पार्टी अगर ये मानती है क के वह कमल नाज जी पर अनर्गन आरोप लगाकर खिस्यानी विल्ली खंबा नौचे की तरह किसी तरह का इस तरह का प्रयोग करती है तो कॉंग्रेस के पास भी 125 गोटालों की लिस्थ है लेकिन हम उन गोटालों पर नहीं जाने वाले हम उन गोटालों पर सरकार में आने के बाद पी चार्च कराके जिल्मधार लोगों को जेल के सिख्चों के पीछे बेजने की मंचा रखते हैं हमारी मंचा अभी वर्तमार में हम अध्यपदेश की आठकरो जनता को चाहे एक रुपे यूनिट विजली का जो हमारा पुराना नारा था उसको हमने बदल के 100 विजल ठीक है डॉक्टर संदीब जी मैं फिर आप करूप करूँगा हम रुख कर लेंगे डॉक्टर गुल्रेस चेक जी का डॉक्टर गुल्रेस जी जिस तरह से आपने सुना कि संदीब जी ने साफ तौर पर कहा है कि ये जो पोस्टर कैमपेंग है कमलनात के खिलाफ ये बीजे कि इस से पहले दो सितंबर 2019 की निउस है टाइम सॉफ इंडिया की इसमें कमल नाथ के उस समय के वनमंत्री रहे उमंग सिंगा ने कहा था कि वो सोनिया गांधी को बाकाइदा पत्र लिखा था कि दिग्विजाय सिंग जी डी स्टेबलाइश कर रहे हैं कमल नाथ की सरकार को इन्हीं उमंग सिंगा जी ने कहा था मधिपरदेश का सबसे बड़ा माफिया दिग्विजाय सिंग है आपको यह इस परण होगा कि सज्जन वाटना एक जो मिनिस्टर हुआ करते थे उन्होंने कि राजले से खत्या पीचे से छोड़ी मारके करने की रहती है तो मुझे लगता है कि कहीं ने कहीं कभिलनाथ जी को रिट्रॉन ना होगा कि इनके गुटों में कॉंगर्सी गुटों में कौन सा ऐसा है जो नहीं चाहता कि कॉंगर्स की कमान वाटना है जोड़ी क्या है जी चीक है इन्वेस्टिकेट खुद को करना पड़ेगा यह कह रहे हैं डॉक्टर गुरेज जी संजय जी कहम रुकर लेंगे वरिष्ट पत्रकार हमारे साथ जोड़ेवेंस डिबेट में संजय जी दोनों ही पक्षों को आपने सुना कॉंग्रेस लगाता चुनाओं में ऐसे पोस्टर ऐसे तुदेश बर में कहीं ना कहीं कभी इस पक्ष के कभी इस पक्ष के लगते रहेंगे और यह आरोप इसलिए भी है कि कमनलाग की एक तरह से देखा जाय तो चालिस पैटालेस साल की जो राजनी पीक का जो अनुवा है उनका और जो बड़ कॉंग्रेस कह रही है तो हो भी सकता है कि बाज़पा के इसारों पर किसी ने लगाए हो जैसे में उनकी 26 दूमिलो और उसका लाव भाजपा को मिले क्योंकि यह तहीना कहीं यह कहा जाएगा कि आके जन्हों ने ऐसा किया था तब यह हुआ जैसे आपको याद होगा उस दि कि यह पुरानी बात हैं गरत में जा चुकी है और इसका रेलिवेंसी खास सोर्थ है भी बज्जब प्रदेश में उतना नहीं है लेकिन बीच में कबलाज जी का इन दौर में आपको याद होगा बिल्फुल कि कर लिया जी जी उसके बाद उनका 84 का दंगा निकाला गया तो वो भी एकदम महाल बना उसका तो ये जान बुच के एक देंट बारने के कोशिश है कि किसी तरह से भी पॉर्डलाइट करके कुछ भाजपा अपना फाइदा उठा सके लेकिन वहीं कॉंग्रेस भी कहीं नहीं पीछे नहीं है अब मुझे लगता है कि जैसे आज कि जाएं फाही है और सवस्टर राईक्नीटी के साथ यह देवल्मेंट की बात है जो शेयर के काम की बात है विकल की वह नहीं है और तब फाल्टू चीजों से मुझे लगता किसी भी पार्टी का बला नहीं होने वाला जी बिल्कुल और एक बड़ा अपडेट ये भी आया है कि शिवराज सिंग चौहान के कारेकाल को लिकर हुई कॉंग्रेस ने एक पोस्टर बना दिया है संदीब जी क्या अब इसे भी जल् कर लिया जाया और मैं चुनौती रेता हूं भार्ती जंटा पाइटी के तमाम निताओं को कमलाज जी पर आरोग लगाने के पहले अगर उन पर आरोग सिर्द्य करने का मांदा रखते हो तो उन पर आरोग लगाए वर्ना एक ऐसे राज्यतिक संत के उपर जिसके उपर कर लेए और चुनाओ को चुनाओ के तरीके से लेरा चाहिए भार्ती जंता पाइटी के जिन लोगों ने कहना चाहूंगा भार्ती जंता पार्टी भले इस बात को नकार रही है नेकर प्रश्न ये उठता है कि कमलाज जी से या कॉंग्रेस से खत्रा किसको है तीवी 24 को है और 27 को किया Đॉक्तर सानी जी को खत्रा है या ।isl event से कहसे कह सकता हूँ कमलाज जी की चो भी को लेकर जो भी दूस परचार किया जारा है उसमें भार्ती जंता पार्टी का हाथ है वे इस बात को स्विकार करें अत्वा ना करें लेकर प्रडेश की जनता ये सब देख रही है ये ऐसे राजनेतिक संथ के ऊपर जब्दों का प्रियोग गलत आरोप लगाए जा रहे हैं ये बहुत गलत है और फांग्रेस पार्टी ना तो शिवराज सिंग तरह से भारती जनता पार्टी ने रस्टाचार के दौरा, वृतालो के दौरा, अपराधिक राज के दौरा और एक तामार्टा शाही शासन पढ़ली जो बُलडोजर सिंस्कती की विकसित करके प्रदोष लोगों को गरीम लोगों को कंजोर लोगों के घरो carti के जारे जा रहा हैं जरिए खोंचे उनके के रहा हैं प्रमार भी मेडिया में है जिए कि ल्थ आपको योजार करme कर रहा हु THIS कोई धिक हब रही है लेका है रहे हैं पर पहले ही नशेक हो च्षखा आएगी कमलनाथ से खत्रा है इस वज़े से इस तरह के कृत्त हैं जे तो इतना समझने ही पड़ता कि उनके आसपास क्या हो रहा है उनके विधायक कितने उनके साथ है कितने उनके साथ चोड़ सकते हैं अधर जाहिए आएगी उसे जद्रादा इनको नहीं आएगी में ग्रांड की सिथी को बता ना हो लेकिन यदे आप इस तरह से बात करने नहीं जो पंगरीशी बात कर रहे जे शत्रमूल्व की तरह बात कर रहें ज़े शत्रमूल्व होता है थिस तो श्चमाद दिखता है तो तो आपकी गर्दम को रेत में जाक लेता है, तो गुश्मन अंदर है, और ये रेत में इनोदम उन्री चुपा रहे हैं, और BJP को पर आक्षे प्लग रहे हैं, आप समझे खुदी, आप साइकोलोजी करी समझे, कि हुमन साइकोलोजी के हिसाब से ये करने से BJP को फादा नहीं मिलता है, तो BJP क्यों करेगी, इसका करने वाला कोई ना कोई व्यक्ति अंदर का व्यक्ति है, और अपने बेटे को इसापित करना जाता है, जवाब दे, संदीब जी, जवाब दे, संदीब जी, बहुत क्लियर बात, तो मुझे आडियो के कारण गुल्रेज जी की नहीं सुनाई दी है, लेकर मैं उनकी छेहरे को पढ़के, चुकि एक शिक्षा हूँ, उनके छेहरे को पढ़के समझ पा रहा हूं कि उनके चाहरे है किसकर की भावनाय अप्ति रखना चाहरे है, जो आरोग भारती जन्ता पा देखें, दरेंचिंग, तोमर, विडी, शर्मा, नरोतम, विश्रा और महराज जी, जानाब भाई साब बन गया है, भारती जन्ता पार्टी में जाके मुझे नाव यारत निया रहा है, वो भाई साब इन चाहरों के पीछ में क्या धमा चौकली मची है, आप मानवा में चले हो जाते हैं, तो इनके बीच में चल रहा है, इसको छुपाने के लिए, कॉंग्रेस में जवरन में इस तरह के आरोप नगाते हैं, आप देखें मत्यपुदेश में, मानवी कमल नाच जी के नेदत्तु में कॉंग्रेस की सरकार बनाने के लिए, जिग विजय सिंग जी पू हैं, तो कॉंग्रेस में कहीं कोई इस बात को लेके अंदर ऐसी कोई बात नहीं है, कि कॉंग्रेस से इस तरह का कोई सिरूपा छोड़ा गया हूँ, चलिए, रुपकर लिए हम वरिष्ट पत्रकार संजय सुनी जी का, संजय जी जिस तरह से अब ये पोस्टर वार शुरू ह हो चुका है, पहले एक पोस्टर जारी किया गया, अब कॉंग्रेस दूसरा पोस्टर जारी करने के तयारी में है, बीज़ेपी एक खिलाफ, लेकिन क्या ये लगता है कि ये जो पोस्टर वार है, इसका कोई भी असर जनता पर हो सकता है, आप उसे पूछ रहे हैं, जी संज कुछ सही रास्ता देखे कि किसमें हमारे लिए काम किया, किसमें नहीं किया, और जब वोट डालने जाए, तो उसका लाफ जिस पारिटी को भी मिले, लेकिन ये सच्चाई की बात होनी चाहिए, इस तरह के अनर्गल पोस्टर या सिवराज जी के खिलाब लग जाए, या कम करनेतिक जलों में बीच में कहीं नहीं होती, तो मेरा मानना है कि पोस्टर शेहर में अब तुदेश भर में ऐसे लगने चाहिए, कि हमने ये काम किये और इनकी सरकार्ती इनने ये अपनी पक्ष्य रखे, ये ज़्यादा वेलूवल होगा, ना कि इजी के अनर्गल आरोप लगाएं, गलत तरह से पोस्टर लगाएं, जिससे माहल खराब हो, मेरा ये मानना है, बिल्कुल, डॉक्टर संदीब जी जिस तरह से वरिश्च पत्रकार संजय सुनी जी कह रहे हैं कि हमें जमीनी बुद्दों पर ज्यादा काम करना हो, ये बहतर होगा, बताओर इसके कि ह वार पलटवार में ही फसे रहें, लेकिन अब चुकि ये पोस्टर जारी हुए थे, इसके बाद कॉंग्रेस में शिकायद भी की है, तो अगला कदम पार्टी का क्या होगा? कॉंग्रेस पारटी और कमलणार के खिलाब बामला जर्ज करके, कॉंग्रेस जनों को जेल के पीछे बहेंजने का टाकात दिखाईए, साहस दिखाईए, वरना इस तरह के जूटे आरोप लगाना बंद कीजिए, कॉंग्रेस पारटी जै किसान जो योधना थी, किसानों के खर्जमाफी की लाडली लक्षभी लाडली पहना योजना की जो फर्जी वाड़ा इन ने किया उसके जवाब में जो हम नारी सम्मान योजना लेके आए पास सो रुपे में गैस रेंडर की बात को लेके आए हम यह से तमाम मुद्दों को लेके आए हम तो चाहते हैं कि इसमें एक पक्षोर भी हो सकता है आपके जैसे कि आपके आपको प्रसांगिक बनाने के लिए कमलनाथ जी नहीं लगवा दिया हो यह पॉंट ऑफ इंडिस्टिकेशन फोना चलिए संदीब जी लेकिन अगर कमलाज लगाते तो उसमें तो पूरे घोटालों की लिस्ट भी आती बताया जारे क्यों और कोड़ दिया गया है उसे स्कैन करने पर पूरी जो लिस्ट है वो फिल जाती जी यह जी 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 तो आपको संवेदार एक आउप करने से लेकिन आप जूट और प्रम पहलाना चाहते हैं तो यह दिखा दे कि यह तो पहले से लगा रही है मेरे उपर मुझे बतनाम करने के लिए कहीं ना कहीं दिविजे सिंग का जो क्राफ बढ़ रहा है उससे भी कंपेर करने अपने आपको कॉम्पिट करने में थोड़ा सा ज्यादा प्रत्यारोप को दौर यहां पर थमता हुआ दिखना ही रहा है और फिलहाल देखना होगा कि अब यह पोस्टर वार कहां तक जाता है और मद्धिप्रदेश की सियासत में क्या कोई नया अध्याय लेकर यह आता है बहराल अब तीनों महमानों का बहुत-बहुत शुक्री हम से इस डिवेट में जुड़ने के लिए और इसका सार्था किस्ता बनने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद इसे के साथ मद्धिप्रदेश डिवेट लाइव बड़ी बहस में आज के लिए फिलहाल इतना ही मुझे दीजिए इजासत नमस्कार राजनीति के खेल है राजनीति के खेल में कौन है गाजा, कौन है प्यादा, कहां तूटी है सैयद की मर्यादा, जनता में कौन गाजा रूप में 25 रूपे प्राप्त हुआ है, उसे जो है कोचिंग की फीज देने में मुझे बहुत मदद हुई है तो मैं सरकार का धन्यवाद देना चाहता हूँ